नमस्कार, Vakil Sahab India में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ श्री ramesh gupta जी, जो कि सीनियर एडवोकेट हैं, प्रेजेंटली बीसीडी के मेंबर हैं, इसके अलावा फॉर्मर चेयरमैन बीसीडी भी रहे हैं और कई बार प्रेसिडेंट न्यू दिल्ली बार एसोसिएशन के भी रहे हैं। इसके अलावा एमटी यूनिवर्सिटी के अंदर ऑनरी प्रोफेसर भी रहे हैं। और किस प्रकार ये फर्श से अर्श तक पहुंचे हैं, आइए जानते हैं इन्हीं की जुबानी, इन्हीं के मुंह से इनकी अपनी कहानी। सर नमस्कार।
नमस्कार जी।
सर, थोड़ा सा आप मेंबर बार को बताएंगे अपनी शुरुआत की कहानी। पहले अपने परिवार के बारे में थोड़ा सा बताना पसंद करेंगे सर। आपकी फैमिली में कौन-कौन हैं?
अभी तो खैर मेरी मदर हैं और दो बच्चे हैं मेरे, दो लड़के हैं, वाइफ है।
जी। जी।
वाइफ भी दिल्ली यूनिवर्सिटी में एक लाइब्रेरियन थी, वो रिटायर हो गई।
जी।
बड़ा बेटा मेरा आई एम अहमदाबाद से एम बी ए है।
जी।
छोटा बेटा मेरा जो है वो उसने श्री राम कॉलेज से ग्रेजुएशन की थी, लंदन से उसने लॉ किया, फिर वहीं वो सॉलिसिटर बना और वकालत पर छोड़कर अब वो एक सुदेवा नाम से एक एनजीओ चलाता है और फुटबॉल में वो बच्चों को तैयार कर रहा है ताकि उसका सपना है कि 2030 के वर्ल्ड कप में इंडिया भी पार्टिसिपेट करे।
जी। सर, आपको ये कहाँ से मन में आया कि आपको एक वकील बनना है?
देखिए, कुछ डेस्टिनी भी होती है और मैं तो पढ़ने में बहुत ज़्यादा होशियार था नहीं, पर पास होता रहा। मेरे को जो से याद आता है 56 में हमारे फादर जो डिफेंस मिनिस्ट्री में क्लर्क थे, उनको मोतीबाग में दो कमरों का मकान अलॉट हुआ और पहाड़ी धीरज में जहाँ हम रहते थे, जहाँ मेरा जन्म हुआ, वहाँ से हम शिफ्ट हो गए। और उन दिनों मोतीबाग में कोई प्राइमरी स्कूल भी नहीं था, नारोजी नगर या सूरज नगर पढ़ने जाते थे। अगले साल 57 में एक प्राइमरी स्कूल शुरू हुआ टेंटों में, और जहाँ तक याद आता है तो वहाँ तो फर्नीचर तो होता नहीं था।
सर, जहाँ तक मेरे पास इंफॉर्मेशन है, आप यूपीएससी की परीक्षा पास करके गवर्नमेंट जॉब भी आपने किया।
यस। फिर क्या हुआ, जब मैं ग्रेजुएशन कर रहा था मोतीलाल नेहरू कॉलेज, जो भी एक प्राइमरी स्कूल के अंदर था, मैंने 68 में सरोजनी नगर जाकर टाइपिंग सीखी और यूपीएससी में एलडीसी का एग्ज़ाम दे दिया। और 69 में ग्रेजुएशन होने से पहले ही मेरा वहाँ से सिलेक्शन हो गया और मेरे को होम मिनिस्ट्री से अपॉइंटमेंट लेटर आ गया। और 18 अप्रैल 69 को मैंने नॉर्थ ब्लॉक में एलडीसी की नौकरी ज्वाइन कर ली और मेरे को एडमिनिस्ट्रेशन में ही रख लिया।
सर एलएलबी करने की मंशा आपके मन में कब आई?
देखिए, जब मैंने ग्रेजुएशन की और उसके बाद मैंने नौकरी कर ली तो मुझे था कि भाई मैंने आगे कुछ ना कुछ तो करना है, और मेरे को लगा कि एलएलबी ही ऐसी चीज़ है जो मैं प्रोफेशनल डिग्री कर सकता हूँ और जहाँ मुझे एडमिशन मिल सकता है। मेरे कई साथियों को आईआईटी में एडमिशन मिल गया तो मेरे को तो वहाँ मिल नहीं सकता था। तो एलएलबी में क्योंकि मेरे 46% मार्क्स थे तो एलएलबी में मेरे को इवनिंग क्लासेस में एडमिशन मिल गया और तीन साल में मेरी एलएलबी हो गई।
ये सर आपने दिल्ली यूनिवर्सिटी से किया या किसी और यूनिवर्सिटी से सर आपने किया?
नहीं, इत्तेफाक से लॉ सेंटर टू खुला धौला कुआं में 72 में और मुझे वहाँ एडमिशन मिल गया।
ओके ओके सर ये आपने नौकरी जो की, आपने कौन से सन तक नौकरी की और ऐसा क्या हुआ कि आप लोगों ने अपनी इतनी सिक्योर्ड जॉब छोड़कर एक अनसर्टेनिटी वाला प्रोफेशन को चूज किया?
देखिए, जब मैं नौकरी कर रहा था तो मैं, मेरा ख्याल है पहला मैं था कि तीन साल में मेरे को वहाँ जूनियर रिसेप्शन ऑफिसर की प्रमोशन मिल गई और दो साल मैं जेआरओ का काम किया, उतने में मेरी एलएलबी हो गई 74 में। फिर मैंने उन्हीं दोनों फोटोग्राफी सीख ली और मैं फोटोग्राफी करने लग गया कमर्शियल। उसमें मेरे को जो नौकरी मैं कर रहा था, मेरे ख्याल है तीन सौ या सवा तीन सौ रुपये मिलते थे, तो फोटोग्राफी में मैं उससे ज़्यादा कमाने लगा। तो मुझे लगा कि नौकरी छोड़ के भी मुझे कितना नुकसान होना है, वो तो मैं फोटोग्राफी से कमा रहा हूँ, और मैंने वकालत शुरू कर दी।
सर क्या आपकी फैमिली ने अपोज नहीं किया कि आप सरकारी नौकरी छोड़कर आप उस प्रोफेशन के अंदर जा रहे हैं जिसके अंदर कोई दूर दूर तक, क्योंकि उस समय अनसर्टेनिटी इतनी थी?
देखिए, मैंने मौका ही नहीं दिया। मैंने जब रिज़ाइन कर दिया तो मैंने घर में तो फ़ोन थे नहीं, मैंने अपने ऑफिस के फ़ोन से फादर को फ़ोन किया और उनको मैंने कहा जी मैं आपकी ये इन्फॉर्मेशन के लिए बता रहा हूँ कि मैंने नौकरी छोड़ दी है।
तो आपने मतलब सलाह मशवरा किसी से नहीं किया?
मैंने किसी से नहीं किया। और नौकरी छोड़ के जब उनको फ़ोन किया तो फिर फादर ने कहा कि अगर छोड़ ही दिया तो भगवान भली करेंगे।
<laughs> तो कितना बड़ा बोल्ड स्टेप था सर आपके लिए ये?
देखिए, मुझे नहीं लगता बोर्ड स्टेप था। थोड़ा दिक्कत ये थी कि भी अगर सरकारी नौकरी मेरी रहती तो जो फादर को मकान मिला हुआ था वो हमें मिल जाता, पर मैंने सोचा कि अगर सारी ज़िंदगी इसी मकान में गुजारनी है तो मेरे को सोचना चाहिए, नहीं तो मैंने सोचा कि मेरे पास खोने को कुछ नहीं है।
सर आपके पास एक लीडरशिप के गुण, ये क्या शुरू से ही थे आपके जीवन में?
देखिए, ये तो मैं कह सकता हूँ शायद शुरू से ही थे, क्योंकि मोतीबाग में सारे ही परिवार लगभग इकोनॉमिकली एक से ही थे और एक कॉस्मोपॉलिटन थे। हमारे यहाँ हर जात जाति के वहाँ पर रहते थे लोग और घर के अंदर तो कुछ होता नहीं था, टीवी ना था, रेडियो ना था, तो बाहर ही होता था सब कुछ। जब बाहर ही होना होता था तो सब कुछ, खेल भी वहीं पर है, सब कुछ वहीं करना होता था, तो सोशली मैं काफ़ी इंटरेक्ट करने लग गया।
सर आपके जीवन के अंदर टर्निंग पॉइंट आज बताना चाहेंगे?
देखिए, ये तो बड़ा मुश्किल है, टर्निंग पॉइंट क्या है वो तो टर्निंग पॉइंट तो जिस दिन वकालत शुरू की उसी दिन से शुरू हो गया था और 75 से लेकर आज तक मैंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। अब टर्निंग पॉइंट आप किसको कहेंगे मुझे ये नहीं पता, पर 2009 में मैं जो सीनियर डेजिग्नेटेड एडवोकेट हुआ तो शायद वो भी टर्निंग पॉइंट था मेरे लिए। पर मैं कैसे बताऊँ, 86 में एनडीपीएस एक्ट आया तो मेरे को कुछ एनडीपीएस के अच्छे केस मिले, तो वकालत का वो टर्निंग पॉइंट हो सकता है कि उसको मैं कह सकूँ। बाकी तो मैं क्या कहूँ, हर स्टेप पे टर्निंग पॉइंट ही कहूँगा।
सर, आपके लाइफ में सबसे प्रोमिनेंट जिसके अंदर बहुत सेटिस्फाइड हैं, उस केस के बारे में थोड़ा सा बताना चाहेंगे?
देखिए, ये भी बड़ा मुश्किल है। अपने मैंने इस 48 साल के दौरान बड़ा क्रिमिनल काम किए, मतलब क्रिमिनल केसेस ही करता था, पर एक सैमसंग कंपनी का केस था जो मेरे को ऐसा लगता है कि वो मेरी वकालत का सबसे अहम केस था। सैमसंग के जो मालिक थे, जो बाहर बैठते थे, उनके खिलाफ एक साजिश करके गाज़ियाबाद में क्रिमिनल केस डालकर चीटिंग का केस में सबको समन कर दिया। उनके जो एमडी कोरिया में बैठे हैं, दुबई में बैठे थे, और 10 साल वो दो बार इलाहाबाद हाई कोर्ट गए, सुप्रीम कोर्ट गए और उनको कोई रिलीफ नहीं मिला। यहाँ तक कि सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया ये फ्यूजिटिव है, इनको कोई रिलीफ नहीं मिलेगा। उसके बाद जब वो मेरे पास फाइल आई और मैंने सारा एग्जामिन किया तो मैंने उनके खिलाफ जो दूसरी पार्टी थी दिल्ली में एक केस डाला और जज ने सारा समझकर उनके खिलाफ एफआईआर का ऑर्डर किया। आहिस्ता आहिस्ता जब इन्वेस्टिगेशन हुई तो पाया कि टोटल फर्जी कागज़ बनाकर, सब कुछ फर्जी कंपनियां बनाकर गाज़ियाबाद में केस डाला। फिर गोपाल सुब्रमण्यम भी थे उसमें सुप्रीम कोर्ट में। अल्टीमेटली गाज़ियाबाद का केस भी दिल्ली में आया और वो केस ख़त्म हुआ सैमसंग के ख़िलाफ़। अब उस पार्टी के ख़िलाफ़ क्रिमिनल केस चल रहा है जिसमें वो सारे एक्यूज्ड हैं।
सर, आप एक फर्स्ट जनरेशन लॉयर हैं, आप आज के यंग एडवोकेट को क्या मैसेज देना चाहेंगे? किस प्रकार आपने अपनी लाइफ के अंदर रिस्क लिया, सरकारी नौकरी छोड़ी और अनसर्टेन प्रोफेशन को चुना? आज की जनरेशन को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे कि क्या बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटियों से पढ़कर क्या कामयाब वकील बन सकते हैं?
देखिए, आज की जनरेशन के पास बहुत इक्विपमेंट्स हैं। हमने जब वकालत शुरू की तो हम जब फाइल भी इंस्पेक्ट करने जाते थे तो अहमद के पास एक कुर्सी होती थी, एक कुर्सी टूटी सी इधर पड़ी होती थी और थोड़ा सा कमरा होता था। पंखा जो चल रहा होता था वो आवाज़ ज़्यादा करता था, हवा कम करता था और ज़्यादातर उर्दू में फ़ाइल होती थी। तो इंस्पेक्शन और सारी फाइलें जो हमारे सीनियर थे कहते थे इंस्पेक्ट करके आओ, ना कोई फोटोस्टेट होती थी। आज के दिन तो इतनी फैसिलिटी है, इतना आपके पास सिस्टम है और बच्चे होशियार भी हैं। मैं देखता हूँ हमारे जो जूनियर्स हैं, मैं बात भी करता करता हूँ तो वो चीज़ जजमेंट निकाल लाते हैं। तो आज के बच्चे ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं और आज के बच्चे प्रोफेशन को चूज़ करके आ रहे हैं। हमारे टाइम तो हम नालायक थे तो और कुछ नहीं हुआ तो एलएलबी कर ली। आज बड़ा सोच के आते हैं और मैं ये मानता हूँ कि उनमें थोड़ी पेशेंस होनी चाहिए। होता क्या है कि कुछ बच्चे जो एनएलयू से करके आते हैं या कहीं से आते हैं, उनको पहले ही पैकेज मिल जाता है, किसी को लाख रुपए, किसी को डेढ़ लाख रुपए, पर वो कितने परसेंट है, बहुत कम है। उनको देखकर उनकी और कुलीग्स को फ्रस्ट्रेशन होती है कि मेरे को तो दो साल हो गए कुछ नहीं मिल रहा। पर उनको ये सोचना चाहिए कि जो बच्चे कहीं नौकरी कर रहे हैं किसी लॉ फर्म में, वो वकील नहीं बन रहे हैं। वकील तो वही है जो कोर्ट में प्रैक्टिस करेगा और कोर्ट में वकालत करेगा, उसके लिए तो आपको टाइम लगाना पड़ेगा। मेरे को ये मानना, मेरा अपना ये मानना है कि हर बच्चे को पेशेंस रखनी चाहिए, अपने खर्चे कम करने चाहिए। अब जब कमाने लगो तो तब खर्चे करो। अब फ्रस्ट्रेशन क्यों होती है कि खर्चे ज़्यादा करने लगते हो, फिर आपको लगता है माँ बाप से कैसे मांगे। आपको बसों में आने में शर्म आती है, मेट्रो में आने में शर्म आती है, आपको छोटी गाड़ी में आने में शर्म आती है, छो, छोटा फ़ोन रखने में शर्म आती है कि भाई दूसरा क्या कहेगा। अरे जब आप कमाने लगोगे जब आप करना। मैंने भी तो पटियाला उसमें बसों में आना शुरू किया, फिर अट्ठारह सौ रुपये का एक लम्ब्रेटा स्कूटर सेकंड हैंड खरीदा, उसमें आते थे हम, और बल्कि कुलीग भी हमारे को रास्ते में मिलते थे, उनको लिफ्ट देते हुए आते थे, तो वहाँ से शुरू किया। उसके बाद जब वो मारुति कार आई, मुझे अभी तक भी याद है, हमारे को मारुति वो मेरे को मिल गई थी कार, वो जो जिसमें एसी लगा होता था, क्या बोलते थे उसको, वो मैंने बेच के ऑर्डिनरी मारुति एट हंड्रेड ली और बाईस हज़ार रुपया उसमें बचाए, क्योंकि घर में एसी नहीं था, ऑफिस में एसी नहीं था, तो मैंने कहा कार में एसी करके क्या करूँगा। तो ऐसे ऐसे हमने आधे, आधे बढ़े हैं। आज के दिन बच्चा तो स्कूटर में आने में तो शर्म मानता है, मिडिल क्लास का बच्चा भी वो अपने पेरेंट्स को स्ट्रेस करता है, तो उससे उसको थोड़ी फ्रस्ट्रेशन होती है। एक बात और है, जिस भी बच्चे को कहीं एस्केप रूट नज़र आ रहा होता है तो वो वकालत में कामयाब नहीं हो सकता। वकालत में तो वही कामयाब हो सकता है जिसको लगे कि मैंने इसी प्रोफेशन में रहना है, और फिर ईमानदारी से काम करता रहे और अपने को सोशली भी एक्टिव करे। अगर आप सोशली एक्टिव नहीं करोगे तो काम कहाँ से आएगा आपके पास। तो ये दो कई चीज़ें हैं। आप सिर्फ लैपटॉप पर लगे रहो, अपने दो चार दोस्तों के साथ चिल आउट करते रहो, तो कुछ लोगों के जिनकी फैमिली बैकग्राउंड अच्छी है या कनेक्शंस हैं उनको तो काम मिल जाएगा, पर बाकी बच्चों को फ्रस्ट्रेशन आएगी।
तो आपका कहने का सर मतलब है कि इस प्रोफेशन के अंदर अच्छे ढंग से अगर आप लोग इन्वॉल्व होना चाहते हैं, कामयाब होना चाहते हैं, तो आपको सोशली भी अपने आप को इन्वॉल्व करना पड़ेगा।
देखिए मैं आनंद जी आपको बताऊं, मैं अब तो खैर कोविड का टाइम था, अदरवाइज़ मैं सात आठ बजे ऑफिस बंद करके तीन तीन फंक्शन अटेंड करता था, करता भी हूँ। मैरिज का टाइम होता है, किसी का कुछ है, और दो दो तीन तीन घंटे भी लगते हैं। कई बार तो एक एक घंटा जाने में लगता है, पाँच मिनट लिफाफा दिया, दूसरे में गए, तीसरे में दिए, घर आके खाना खाया। तो आप कहो जी नहीं तो मैं तो I am to tired, अरे ये तो फिर टायर्ड है तो सात घंटे सोना है ना, तब नींद जाएगी। तो ये अगर आप सोशलाइज नहीं करोगे तो काम कैसे आएगा आपके पास।
सर मुझे याद आ रहा है एक इंसिडेंट जिसके अंदर सारी अखबारों ने इस बात को छापा था कि आप दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर ड्यूरिंग कोरोना पीरियड के अंदर कोई इस प्रकार से जो एडवोकेट वगैरह की डेथ हो रही थी, उसके अंदर वर्चुअली आप बहुत बुरी तरह से आप लोग रोए और ये सारी अखबारों ने छापा। ये आपका जो एक सोशल एस्पेक्ट था उसके बारे में सर क्या कहना चाहेंगे?
देखिए ऐसा है कि सुबह रोज़ फ़ोन आ जाता था कभी का कि मेरे को एडमिशन, एक सुनील अग्रवाल थे पटियाला हाउस के लॉयर, उनका फ़ोन आया कि मैं मैक्स के बाहर गाड़ी में हूँ, मुझे एडमिशन नहीं मिल रहा और मैं मर जाऊँगा सड़क पे।
मैंने पूरा दिन कोशिश की कहीं एडमिशन मिल जाए। एक हॉस्पिटल में स्पाइनल इंजरी का एडमिशन तो दे देंगे पर ऑक्सीजन सिलेंडर चाहिए, वो नहीं मिला। अगले दिन पता लगा उसकी सड़क पे डेथ हो गई। तो उतना मन खराब था जब वो जस्टिस सांघी के आगे मैं कोई बात कर रहा था कि भाई कुछ ना कुछ करो वकीलों के लिए, कोई हॉस्पिटल हमारे को दो या कुछ करो, बार काउंसिल कुछ भी करने को तैयार है। तो मैं उस टाइम शायद थोड़ा कमज़ोर हो गया और सेंटिमेंटल हो गया।
जी नहीं, दो वो आपका कमज़ोर होने वाली बात नहीं थी, वो आपका एक सोशल काज था कि आप उस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर पाए। मेंबर्स के लिए आप इतने ज़्यादा डेडिकेटेड थे कि उसको आप लोग, वो आपके ऊपर एकदम हावी हो गया आपका वो सोशल काज जो है। आप इसको इस एंगल से भी तो देख सकते हैं।
अब क्या कह सकता हूँ, वहाँ पर रोज़ हमारे को बड़ी कॉल्स आती थी। फिर मैं आपको बताऊँ, मैंने 110 ऑक्सीजन सिलेंडर्स का ग्रे मार्केट से ऑर्गेनाइज किया। फिर उसके बाद दिक्कत आई उनके ऊपर जो नोजल लगता था, ये लगता था, उसको भी मैंने सोनीपत से, पानीपत से, अपने अंडर वर्ल्ड के कनेक्शंस कह लो, उससे मैंने उसको ऑर्गेनाइज किया और सारी कैश पेमेंट की। और फिर 110 सिलेंडर, उसमें गोयल गैसेस और जिंदल गैसेस ने फ्री रिफिलिंग का वो भी मैंने उनसे ऑर्गेनाइज किया और वो सिलेंडर ले जाते थे और खाली भर के देते थे। उसके बाद काफ़ी रिलीफ लॉयर्स को और या उनकी फैमिलीज़ को हमने दिया। हाई कोर्ट ने तीन नोडल ऑफिसर्स अपॉइंट कर दिए, आईएएस ऑफिसर थे, उन्होंने हमारी बड़ी मदद की एडमिशन्स वगैरह में। अजिंदर सागवान और हिमाल अख्तर उस टाइम वाइस प्रेसिडेंट थे और वो सेक्रेटरी थे, वो बेचारे लगातार लगे रहते थे और उससे काफ़ी आहिस्ता आहिस्ता रिलीफ मिला।
सर आपकी हॉबीज़?
<clears throat> मेरी तो हॉबी तो काम करने के अलावा बहुत सारी हैं। कुकिंग मेरी बड़ी हॉबी है। मैं जब स्ट्रेस में होता हूँ तो मैं कुकिंग करता हूँ और यारों दोस्तों के साथ भी करता हूँ। कहीं बाहर जाते हैं तो हम कोशिश करते हैं हम सर्विस अपार्टमेंट लें, वहाँ कुकिंग करता हूँ। फोटोग्राफी मेरी हॉबी है और जब भी मैं बाहर होता हूँ तो कैमरा मेरे साथ होता है। तीसरा, मेरे को शेर व शायरी का बड़ा शौक़ है, मेरे पास अच्छी कलेक्शन है और कहीं बैठे होते हैं तो शेर व शायरी भी करता हूँ। सोशलाइजेशन का बड़ा शौक़ है।
सर अगर आप, मैं आपकी मिसेज के बारे में बात नहीं करूंगा तो ये चर्चा अधूरी रहेगी। उनके बारे में आप क्या कहना है, कितना उन लोगों ने, आपकी मिसेज ने आपको यहाँ तक पहुँचाने में आपकी मदद की?
देखिए, किसी जर्नलिस्ट से मेरे को, मेरे से पूछा था कि आपकी सक्सेस का एक कारण बता दो, तो मैंने कहा था मेरी सक्सेस का एक कारण है मेरी जॉइंट फैमिली। उस जॉइंट फैमिली में मेरे फादर मदर भी आते हैं, मेरे ब्रदर भी आते थे और मेरी वाइफ भी आती थी। उनका सेक्रीफाइस शायद मेरे से ज़्यादा था। मेरी वाइफ सुबह बच्चों को तैयार करना, खाना बनाना, उसके बाद दिल्ली यूनिवर्सिटी जाना, शाम को छः बजे आके फिर उसने काम करना, और मैंने तो नौ बजे कभी घर आना, दस बजे घर आना। दूसरा मेरा जो छोटा ब्रदर है वो अब सीए है और सीए की प्रैक्टिस कर रहा है। अगर फादर मदर बीमार होते थे तो उनको दिखाना, बच्चों के स्कूल उसको जाना, बच्चों की दवा दारू उसने करना। तो मेरे को बिल्कुल फ्री हैंड था। मैं तीन सौ पैंसठ दिन घर से नौ बजे निकल जाता था, नौ बजे आता था। और मेरे को कभी, बल्कि कभी सात बजे आ गया तो मदर कहती थी तबीयत तो ठीक है तेरी, आज जल्दी क्यों आ गया। फादर बच्चों को लेके आते थे स्कूल से, छोड़ के आते थे। तो ज्वाइंट फैमिली का ही सबसे बड़ा योगदान था, उसमें मेरी वाइफ भी थी।
सर अगर मैं एक लाइन में आपसे पूछूं आपकी तरक्की का राज क्या है, एक लाइन के अंदर सर?
ईमानदारी से काम करा और ज़िंदगी को मैंने एंजॉय किया।
और एक लाइन के अंदर आज की यंग जनरेशन को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
देखिए, अपने आप को प्रॉपरली इक्विप्ड करिए। सिर्फ लॉ के अलावा मैं मानता हूँ रिलीजियस बुक्स है, हिस्ट्री है, इंडिया की हिस्ट्री है, उसको पढ़ें और उसके बाद पेशेंस रखें और आहिस्ता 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 आहिस्ता, मैं ये कहता हूँ कि हर स्टेप आपकी एक सक्सेस है। कोई चोटी पे हमने नहीं पहुँचना, ना कोई सक्सेस का मापदंड है। Every day you work hard and enjoy that day.
मैं ramesh gupta जी का बहुत बहुत धन्यवाद करूंगा जिन्होंने बिल्कुल साफ सुथरी और बड़े फेयरनेस के साथ अपनी जीवन की स्टोरी को हमारे सामने रखा। आपका बहुत बड़ा शुक्रगुजार हूँ sir. Thank you very much sir. So nice of you.
Thank you.